इस कपल अजनी की है पानी के अंदर शादी आदमी अपनी शादी को यादगार बनाने के लिए सपुच करता है दुनिया में शादी लोग अपने यहां की री तिरेवास से करते हैं आपने शादी किसी मेरेच होम या फार्म हाउस में होती हुई देखी होंगी लेकिन आज जिस शादी के बारे में बता रहे हैं वो किसी मेरेच होम या फार्म हाउस में नहीं बल्कि समुंदर के अंदर पानी में हुई है यह शादी किसी और देश में नहीं बलकि अपने ही देश भारत में हुई है यह शादी 27 जनवरी को केरल के कोवलम तट पर हुई है इस शादी में लड़के ने एक विदेशी लड़की से शादी की है भारत में पहली बार ऐसी अनोखी शादी की हुई है और यह भारत की पहली शादी है जो पानी के अंदर हुई है महराश्ट्रा के रहने वाले निखिल पावार ने ग्रोफ बीच पर सलवकियां की रहने वाली यूनिका से शादी पानी के अंदर जाकर की जिसे देखने के बाद लोग हैरान हो गए निखिल ने बताया कि जिलाई 2016 में कोवलम बीच पर उनकी मुलाकात यूनिका से हुई थी और इसके बाद उन्होंने शादी करने के ये भी इसी जगह को चुना शादी अलग धंग से हुई इसलिए उन्होंने पानी के अंदर शादी करने का फैसला किया निखिल पावार और यूनिक केरल के थिरुवनंत पुरम के कोवलम के पास समुद्र के 4 मीटर पानी के नीचे जाकर अंडर वाटर वेडिंग की और यह शादी पानी के अंदर करीबन 90 मिनिट तक चली कर्भर का फैसलिए यह बाला माई यूनिक की और है झामाटे में वाटर नी शादी किरी लिया बाला मैं शादी तक पुम एगाल और ये ञा सोगने पानी के वाटर एंडर हम है उन्हा पानी कर्सから थार है fulfill बापर उलику को लदाहायान झाल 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 झाल